तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप लोग एकदम अच्छे से होंगे और मन लगा करके पढ़ाई कर रहे होंगे। तो गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग एकदम बेहतरीन तरीके से तैयारी कर रहे होंगे अपने इस मैट्रिक परीक्षा का। और जैसे जैसे प्यारे बच्चों दिन गुजरते जा रहा है, वैसे वैसे आपका परीक्षा नज़दीक आते जा रहा है। अगर कायदे से देखा जाए तो अब आपके परीक्षा में ज़्यादा दिन का समय नहीं बच गया है, बस कुछ ही दिन का समय अब शेष रह गया है, जो पता नहीं कब देखते देखते पार कर जाएगा। समझ गए? तो इसलिए कहा जाता है ना, एक कविता है कि नहीं हुआ है अभी सवेरा पूरब की लाली पहचान, चिड़ियों के जगने से पहले खाट छोड़ उठ गया किसान। वैसे ही प्यारे बच्चों, चिड़ियों को जगने से पहले ना अब आप लोगों को उठ जाना चाहिए। जिस तरीके से एक किसान चिड़ियों के जगने से पहले उठ जाता है, वैसे ही अब आप लोगों को उठना चाहिए और मेहनत करना चाहिए। समझ गए ना? स्वामी विवेकानंद जी का कथन है कि उठो, जागो और लक्ष्य प्राप्ति तक रुको मत। तो अब प्यारे बच्चों, आपका लक्ष्य एकदम नजदीक है, आपका टारगेट एकदम नजदीक है, और उस टारगेट तक पहुंचने के लिए आपको अब जितना जोर लगाना पड़े ना, आप लगा लीजिए। समझ गए? क्योंकि अभी वो समय है जब आप ज्यादा जोर लगाएंगे तो मंजिल तक ज्यादा करीब पहुंचेंगे, अगर कम जोर लगाएंगे तो कम करीब पहुंचेंगे। प्यारे बच्चों, हम लोग सुबह में हिंदी पढ़ते हैं, सुबह सात बजे से, और हिंदी में हम आपको गद्य खंड पढ़ा रहे थे और आज के बारे में हम बोले थे कि आज भाई काव्य खंड पढ़ाएंगे। लेकिन काव्य खंड में आज प्यारे बच्चों हिरोशिमा चैप्टर पढ़ाना था और हिरोशिमा चैप्टर का नोट्स पूरा रूप मतलब पूरा तैयार नहीं था, तो हम उसको तैयार कर ही रहे थे, लेकिन लगा कि नहीं भाई आज हिरोशिमा अच्छे तरीके से नोट्स नहीं तैयार होगा, तो हम सोचे कि चलो भाई सब तो पढ़ाना ही है, क्यों ना हम गद्य खंड का ही नौवां नंबर चैप्टर पढ़ा दें। और प्यारे बच्चों, आज हम आपके सामने लेकर के आ गए गद्य खंड का नौवां नंबर चैप्टर, जिसका नाम है आविन्यो। अशोक वाजपेयी के द्वारा लिखा गया है चैप्टर बहुत ही जबरदस्त चैप्टर है और छोटा चैप्टर है, ज्यादा कोई बड़ा चैप्टर नहीं है प्यारे बच्चों, बहुत जल्द खत्म होने वाला चैप्टर है। और इसमें मुख्य रूप से वो वर्णन किए हैं कि जब हम दक्षिणी फ्रांस के एक शहर आविन्यो में गए थे तो वहां पर किस तरीके का माहौल था। एक्चुअल में जो लेखक हैं अशोक वाजपेयी, इस चैप्टर के जो लेखक हैं अशोक वाजपेयी, वो आविन्यो गए हैं। आविन्यो प्यारे बच्चों फ्रांस में पड़ता है, ठीक है ना। आविन्यो कहां पड़ता है? तो फ्रांस में है। और वहां पर लेखक गए हैं और वहीं से जा करके ढेर सारे गद्य और कविता की रचना किए हैं और उसी के बारे में इस चैप्टर में लिखा गया है, जिसका नाम है आविन्यो। आविन्यो इस शीर्षक का नाम इसलिए पड़ा क्योंकि आविन्यो एक शहर का नाम है जहां पर लेखक ठहरे हैं, समझ गए ना। और इसलिए प्यारे बच्चों क्या आविन्यो इसका नाम पड़ा है।
हाँ, इंग्लिश का क्लास नहीं हो रहा है सर। बाबू इंग्लिश के क्लास के लिए थोड़ा सा समस्या है ऐसा कि पंकज सर घर गए हुए हैं और पंकज सर को, पंकज सर के परिवार में थोड़ा सा समस्या हो चुका है। जैसे अभी बहुत सारे बच्चे नहीं जानते होंगे, शायद हम बता दें कि पंकज सर की माताजी नहीं है, समझ गए ना, सिर्फ पिताजी हैं। तो इस वजह से थोड़ा बहुत घर में समस्या हो जाता है और उसी समस्या को लेकर के पंकज सर घर गए हैं और थोड़ा फ़ोन करके बोले कि सर थोड़ा परेशानी है घर में अभी, तो इसलिए सर थोड़ा सा एक दो दिन का भी और छुट्टी दे दिया जाए। तो बोले कि चलिए भाई ठीक है, उनका मजबूरी समझते हुए हमें लगता है कि नहीं भाई चलिए घर परिवार को भी देखना ज़रूरी है। तो हम बोले ठीक है आराम से आइएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसलिए थोड़ा सा डिस्टर्ब हो रहे हैं दो तीन दिन से, बाकी बहुत जल्द वो आएंगे और उसी एनर्जी के साथ प्यारे बच्चों आप लोगों को पढ़ाएंगे, कहीं कोई दिक्कत की बात है नहीं, समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ करके प्यारे बच्चों हम आपको बताते हैं इस चैप्टर के बारे में। पहले हम लोग इस चैप्टर के लेखक के बारे में जानेंगे, जिनका नाम है अशोक वाजपेयी, समझ गए ना। इस चैप्टर के लेखक के बारे में जानेंगे जिनका नाम है अशोक वाजपेयी। और अशोक वाजपेयी इस चैप्टर को लिखने वाले हैं, अभिनयों को लिखने वाले हैं अशोक वाजपेयी। ध्यान रखिएगा हम लोग इस चैप्टर को बेहतरीन तरीके से पढ़ेंगे, लेकिन बता दें कि जो बच्चे टॉपर बैच में नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से आप लोग टॉपर बैच में जुड़ जाइए प्यारे बच्चों। ये दो हेल्पलाइन नंबर आपके लिए है जहां से आप लोग टॉपर बैच में ज्वाइन हो सकते हैं। किसी प्रकार का कोई भी दिक्कत हो तो यहाँ पर आप लोग कॉल कर सकते हैं, और अगर अभी आप लोग ज्वाइन होते हैं तो थोड़े कम में भी ज्वाइन हो जाएंगे। तो देर ना करें, जल्दी आएं, दुरुस्त आएं, समझ गए ना। जल्दी से प्यारे बच्चों आप लोग टॉपर बैच को ज्वाइन कर लें, एडमिशन ले लें। यहां पर जो आप चित्र देख रहे हैं इस मुस्कुराते हुए व्यक्ति का, इसी का नाम है अशोक वाजपेयी। बहुत ही जबरदस्त लेखक हैं और लिखते भी बहुत अच्छे हैं और बहुत कम समय में बहुत ज्यादा लिखते हैं। कहिएगा कैसे सर, आपको पता चलेगा। बहुत कम समय में बहुत ज्यादा लिखते हैं, समझ गए ना, बहुत कम समय में बहुत ज्यादा लिखते हैं और इन्हीं का नाम है अशोक वाजपेयी, ध्यान रखिएगा। जन्म इनका हुआ था छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ में एक शहर है दुर्ग, समझ गए ना, छत्तीसगढ़ में एक शहर है दुर्ग, समझ गए ना। तो दुर्ग में ही इनका जन्म हुआ था, छत्तीसगढ़ दुर्ग में क्या हुआ था, इनका जन्म हुआ था। तो ध्यान रखिएगा अशोक वाजपेयी प्यारे बच्चों, इनका जन्म जो हुआ था वो छत्तीसगढ़ दुर्ग में हुआ था 16 जनवरी 1941 ईस्वी को। 16 जनवरी 1941 ईस्वी को दुर्ग छत्तीसगढ़ में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। और इनके माता जी का नाम था निर्मला देवी। माता जी का नाम, पिताजी का नाम, जन्म स्थान और जन्म का दिवस, ये सब प्यारे बच्चों आप लोग जरूर याद रखिएगा। तो इनके माता जी का नाम था निर्मला देवी और पिताजी का नाम था परमानंद वाजपेयी।
पिताजी का नाम था, इनके पिताजी का नाम यानी कि अशोक वाजपेयी के पिताजी का नाम परमानंद वाजपेयी। अशोक वाजपेयी टाइटल सेम ही है, देख रहे हैं ना, अशोक वाजपेयी, पिताजी का नाम परमानंद वाजपेयी, मतलब ये वाजपेयी परिवार से थे, समझ गए ना। हाँ, वाजपेयी लगाते थे, समझ गए, तब ना देख रहे हैं एकदम अटल बिहारी वाजपेयी के जैसा एकदम बाल रखे हुए हैं, समझ गए। तो चलिए भाई, परमानंद वाजपेयी इनके पिताजी का नाम था, निर्मला देवी इनके माताजी का नाम था। 16 जनवरी 1941 को इनका जन्म हुआ, कहाँ, छत्तीसगढ़ दुर्ग में। उनकी प्रारंभिक शिक्षा जो हुई वो government high school secondary school Sagar से हुई, यानी कि प्रारंभिक शिक्षा जैसे सब लोगों का होता है वैसे ही इनका भी हुआ गवर्नमेंट हाई स्कूल, यानी कि सरकारी हाई स्कूल, समझ गए। फिर सागर विश्वविद्यालय से इन्होंने बीए और सेंट स्टीफेंस कॉलेज दिल्ली से अंग्रेजी में एमए किया। ये प्यारे बच्चों कहेंगे कि सर सब लोग तो ऐसे ही हैं, अंग्रेजी में बीए एमए कर लेते हैं और कविता लिखते हैं हिंदी में। कहेंगे ना, आपके मन में ये विचार आएगा कि सर अंग्रेजी में बीए एमए करते हैं और कविता लिखते हैं हिंदी में। तो वैसे ही व्यक्ति थे प्यारे बच्चों जो अंग्रेजी में एमए किए हैं, समझ गए। अंग्रेजी में क्या कर लिए, एमए, यानी कि अंग्रेजी के भी प्रचंड, क्या क्या उसको बोलते हैं, अंग्रेजी के भी प्रचंड विद्वान थे, समझ गए ना, अंग्रेजी के भी ये प्रचंड विद्वान थे, समझ गए। तो चलिए इन्हीं के बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। एक बार क्लास को ना आप लोग जल्दी से शेयर कर दीजिए माय डियर स्टूडेंट्स, प्यारे बच्चों एक बार जल्दी से आप लोग क्लास को शेयर करिए, और जो बच्चे क्लास को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो दबा दीजिए एक बार लाइक वाला बटन, ठीक है। लाइक वाले बटन को ना एक बार स्पर्श कर दीजिए ताकि उसको भी लगे कि चलो भाई सवेरा हो चुका है, बच्चे हमें जगाने के लिए आ चुके हैं। ऐसे लाइक का बटन भी सोए रहता है ना। चलिए, तो अभी तक हम आपको क्या बताए हैं कि जन्म हुआ 16 जनवरी 1941 ईस्वी को दुर्ग छत्तीसगढ़ में। जन्म हुआ 16 जनवरी 1941 ईस्वी को दुर्ग छत्तीसगढ़ में। माताजी का नाम था निर्मला देवी, पिताजी का नाम था परमानंद वाजपेयी। परमा उनकी जो प्रारंभिक शिक्षा हुई वो गवर्नमेंट हाई स्कूल से हुई, और फिर दिल्ली से वो अंग्रेजी में क्या किए थे, एमए किए थे, ठीक है। <clears throat> उन्होंने वृत्ति के रूप में भारतीय प्रशासनिक सेवा को अपनाया, यानी कि यह आईएएस का एग्जाम भी निकाल चुके हैं। सोच रहे हैं बात को, यूपीएससी का परीक्षा क्लियर कर चुके हैं, ये ऐसे व्यक्ति हैं, समझ गए ना, यूपीएससी का परीक्षा क्लियर कर चुके हैं, भारतीय प्रशासनिक सेवा में है प्यारे बच्चों, समझ रहे हैं बात को, कितने टैलेंटेड आदमी होंगे हैं। तो ये भारतीय प्रशासनिक सेवा को भी अपनाए अपनी वृत्ति के रूप में, वृत्ति यानी कि अपने एक रुचि के रूप में, समझ गए ना, अपने रुचि होता है ना कि हाँ भाई हमको इस चीज में हमको ये बनने का शौक है, ये हमको ये बनने का रुचि है, तो ये अपनी रुचि के रूप में ना भारतीय प्रशासनिक सेवा को अपनाए। अशोक वाजपेयी की लगभग कितना, तीन दर्जन मौलिक और संपादित वृत्तियां प्रकाशित है। तीन दर्जन यानी कि छत्तीस, भारतीय छत्तीस, यानी कि लगभग तीन दर्जन इनकी क्या है कृतियां, यानी कि लगभग तीन दर्जन ये लिख चुके हैं किताब, समझ गए।
अशोक वाजपेयी के बारे में और भी बात करें तो इनकी बहुत सारी कृतियां हैं जो कि आपके परीक्षा में लगभग पूछा जाता है, जैसे शहर अब भी संभावना है। ये सब कुछ ऐसे इनकी कृतियां हैं जो कि परीक्षा में पूछा जाता है। तो शहर अब भी संभावना है, एक पतंग अनंत में, ध्यान रखिएगा क्या है, एक पतंग अनंत में। उसके बाद क्या है बाबू, उसके बाद है तत्पुरुष, उसके बाद है कहीं नहीं वहीं, उसके बाद बहुरी अकेला, उसके बाद थोड़ी सी जगह, दुख चिट्ठिरसा है आदि उनके कविता संकलन है। यानी कि ये सब ना उनके कविता है जो कि अशोक वाजपेयी के द्वारा ही क्या किया गया है, लिखा गया है। अशोक वाजपेयी के द्वारा, ग्रेट पोएट है, समझ गए ना। उनके द्वारा संपादित पुस्तकों की सूची, ये ये ऊपर तो कविता हो गया ना, इतना कविता हो गया। ये शहर अभी भी संभावना है, एक पतंग अनंत में, पुरुष कहीं नहीं हो वहीं, बहुरी अकेला, थोड़ी सी जगह, क्या दुख चिट्ठिरसा, अनेक कविता हैं। अगर उनके पुस्तक की बात करें तो ये पुस्तक है उनका तीसरा साक्ष्य। और क्या है, और है प्यारे बच्चों साहित्य विनोद, क्या साहित्य विनोद। उसके बाद साहित्य विनोद के बाद क्या देख रहे हो ना विनोद, <laughs> ये मत बोल देना, समझ गए ना। साहित्य विनोद के बाद देख रहे हो ना विनोद, ये मत बोल देना बच्चों। साहित्य विनोद के बाद क्या है, कला विनोद, कविता का जनपद, मुक्तिबोध, शमशेर और अज्ञेय की चुनी हुई कविताओं का संपादन आदि। यानी कि ढेर सारे कविता भी लिखे और ढेर सारे ये कहानी भी लिखे हैं, समझ गए। ये ढेर सारे कविता भी लिखे हैं और ढेर सारी कहानियां भी लिखे हैं। तो इनके बहुत सारे प्यारे बच्चों क्या हैं, कृतियां हैं, बहुत सारे इनके लेख हैं जो कि प्रकाशित हुए हैं, समझ गए। चलिए, इसमें परीक्षा में जो ज्यादा पूछा जाता है ना, परीक्षा में अगर बात करें कि सर परीक्षा में कौन ज्यादा पूछा जाता है, तो परीक्षा में ये ज्यादा पूछा जाता है एक पतंग अनंत में, इसको याद रखिएगा प्यारे बच्चों, ठीक है ना। और उसके बाद फिर मुक्तिबोध, ये याद रखिएगा, ये यहां पर पूछा जाता है, ठीक है, ये पूछा जाता है। और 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 शहर अब भी संभावना है, ये भी लगता है कि एक दो बार पूछा गया है, तो ये याद रखिएगा। ये तीन चार ना इनके कुछ इंपॉर्टेंट कृतियां हैं, ठीक है। हाँ, ये तीन कम से कम याद रखिए, ये तीन ना इनकी इंपॉर्टेंट कृतियां हैं जो कि हमारे ख्याल से परीक्षा में पूछा जा चुका है, समझ गए। हाँ समझ गए ना, ये पूछा जा चुका है, इसलिए कम से कम ये तीन आप लोग जरूर याद रखिएगा। ये तीन अगर भूल गए तो समझिए कि परीक्षा वाला नंबर देने वाला आपको भूल जाएगा, ठीक है ना। तो ये तीनों कभी भी भूलना नहीं है, समझ गए सारे बच्चे। चलिए अब प्यारे बच्चों आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं अशोक वाजपेयी को साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिल चुका है। अशोक वाजपेयी को क्या साहित्य अकादमी पुरस्कार भी प्राप्त हो चुका है। साहित्य अकादमी पुरस्कार, देखिए प्यारे बच्चों इस प्रकार का इसका लोगो रहता है साहित्य अकादमी पुरस्कार का। तो इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार आपको हम क्या बताए थे कि कवि, यानी कि जो महान कवि होता है, जो बड़ा कवि होता है, जो कविता बहुत अच्छा अच्छा लिखता है ना, उनको कवि के क्षेत्र में क्या मिलता है? पुरस्कार मिलता है। और वो पुरस्कार जिसमें सबसे सर्वश्रेष्ठ है वो है साहित्य अकादमी पुरस्कार, जो कि इनको मिल चुका है। उसके बाद दयावती मोदी कवि शेखर सम्मान इनको मिल चुका है। दयावती मोदी कवि शेखर सम्मान। फ्रेंच सरकार का officer of the award of cross 2004 सम्मान आदि भी मिल चुका है। यानी कि फ्रेंच सरकार, यानी फ्रेंच मतलब फ्रांस की जो सरकार है वो भी इनको, यानी कि अशोक वाजपेयी जी को ना पुरस्कार दिया। समझिए, फ्रांस का है जो सरकार, इनको क्या दिया है? पुरस्कार दिया है। क्या, कौन सा पुरस्कार? Officer of the order of cross 2004, 2004, समझ गए ना, ये सम्मान इनको प्राप्त हो चुका है। अब थोड़ा सा अगर हम आविन्यो के बारे में बातचीत करें तो आविन्यो जो है वो दक्षिणी फ्रांस का एक मध्ययुगीन ईसाई मठ है। समझ गए, आविन्यो जो है वो दक्षिणी फ्रांस का एक मध्ययुगीन ईसाई मठ है, जहां लेखक ने बीस एक क्या लेखक ने बीस एक दिनों तक एकांत रचनात्मक प्रवास का अवसर पाया था। ये बीस इक्कीस दिनों तक होगा जी, बीस एक, बीस इक्कीस, बीस एक नहीं बल्कि बीस इक्कीस दिनों तक होगा। समझ गए ना। चलिए उसके बाद क्या है जी, आपके किताब में लेकिन इसी प्रकार से लिखा हुआ है कि बीस एक दिनों तक, समझ गए। तो आगे है कि प्रवास के दौरान लगभग प्रतिदिन गद्य और कविताएं लिखी गई। मतलब ये गए थे आविन्यो शहर फ्रांस, और वहां भी गए तो रुके नहीं, वहां पर भी प्यारे बच्चों बहुत सारे गद्य और बहुत सारे कविता का ये रचना किए हैं। समझ गए ना, जिसके बारे में हम आपको आगे पढ़ाएंगे। समझ गए। तो वहां भी गए तो बहुत सारे गद्य और बहुत सारे कविता की रचना किए, जिसके बारे में आगे हम लोग पढ़ेंगे। अब चलिए सीधे हम लोग आ जाते हैं चैप्टर पर। ज्यादा कोई बड़ा चैप्टर है नहीं, छोटा ही चैप्टर है, तो उसे हम लोग बड़ा आराम से पढ़ लेंगे, ठीक है ना। चलिए यहां से प्यारे बच्चों आपका चैप्टर स्टार्ट हो चुका है। छोटा चैप्टर था तो हम सोचे क्यों ना भाई इसको टाइप ही कर लिया जाए और टाइप करके बच्चों को पढ़ा दिया जाए, नहीं तो चाहते तो, तो पुस्तक से भी आराम से हम पढ़ा सकते थे, समझ गए ना। लेकिन चलिए पुस्तक से ज्यादा मन आपको लगेगा यहां पर, ठीक है, समझ गए। हाँ, एक बच्चे कह रहे हैं सर 2004 बोल रहे हैं इसको ना, 2004, 2004 बोल दीजिए भाई। अरे बोला जाता है, हिंदी पढ़ा रहे हैं तो कभी-कभी लगता है कि हिंदिया बोले कि अंग्रेजिया बोले, समझ गए ना। तो ये बात ध्यान रखिएगा। चलिए, लगभग 10 बरस पहले पहली बार अविन्यो गया था। कौन बोल रहे हैं ये बात? ये बात बोल रहे हैं अशोक वाजपेयी। अपनी कहानी में, अपने जो लेख है उसमें ये सबसे पहला लाइन यही लिखते हैं कि लगभग 10 बरस पहले पहली बार आविन्यो गया था। दक्षिण फ्रांस में रोन नदी के किनारे बसा एक पुराना शहर है। यहां से देखिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कैसे पूछता है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा, आविन्यो किस शहर के, सॉरी, आविन्यो किस नदी के किनारे बसा हुआ है?
आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछेगा आविन्यो किस नदी के किनारे बसा हुआ एक शहर है? आपको जवाब देना होगा कि आविन्यो जो है वो रोन नदी के किनारे बसा हुआ एक शहर है। रोन नदी के किनारे, याद रहेगा ना, रोन नदी के किनारे। तो कह रहे हैं कि पहली बार हम 10 बरस पहले आविन्यो गए थे और दक्षिण फ्रांस में रोन नदी के किनारे बसा हुआ क्या है, एक पुराना शहर है जहां कभी कुछ समय के लिए पोप की राजधानी थी और अब गर्मियों में फ्रांस और यूरोप का एक अत्यंत प्रसिद्ध और लोकप्रिय रंग समारोह हर वर्ष होता है। कह रहे हैं कि आविन्यो एक ऐसा शहर है जो कभी पोप की राजधानी हुआ करती थी, समझ गए ना, पोप की राजधानी हुआ करती थी और अभी प्रत्येक वर्ष गर्मियों में वहां पर एक रंग समारोह होता है। रंग समारोह मतलब वही नाच गान जो होता है ना, वही कार्यक्रम किया जाता है और उस तरीके का माहौल होता है। कहां पर? अविन्यो में गर्मियों के दिनों में, समझ गए। उस वर्ष वहां भारत केंद्र में था। पीटर ब्रुक का विवादास्पद महाभारत पहले पहल प्रस्तुत किया गया था, समझ गए, और उन्होंने मुझे निमंत्रण भेजा था। यानी कहने का मतलब कि पीटर ब्रुक एक लेखक का नाम है और उनका एक पुस्तक निकल रहा था महाभारत, समझ गए। महाभारत निकल रहा था तो वहां पर अनेक कवियों को बुलाया गया था कि भाई सब मिलकर के आइए और सब मिलकर के आकर के यहां पर हम पुस्तक, जैसे होता है ना कि जैसे कोई चीज हम लॉन्च कर रहे हैं तो बहुत सारे अतिथि को बुलाया जाता है, वैसे ही अतिथि के तौर पर इनको यानी कि अशोक वाजपेयी जी को बुलाया गया था। पत्थरों की एक खदान में आविन्यो से कुछ की, कुछ किलोमीटर, मेरे भाई किलोमीटर लिखा गया है, कुछ किलोमीटर दूर वह भव्य प्रस्तुति हुई थी, ठीक है। वहां पर एक पत्थर का खदान था अविन्यो में, वहां से कुछ किलोमीटर दूर वह प्रस्तुति हो रही थी। सच्चे अर्थ में महाकाव्यात्मक कुछ दिनों और ठहर ठहरा रहा था, ठीक है ना। कुमार गंधर्व आए थे और उन्होंने एक आकर आकर बिशप के पुराने आवास के बड़े से आंगन में गया था। कह रहे हैं कि वहां पर जब कुमार गंधर्व आए थे, कुमार गंधर्व भी कोई लेखक होंगे, कवि होंगे, तो जब कुमार गंधर्व वहां पर आए थे, समझ गए ना, जब कुमार गंधर्व वहां पर आए थे तो वहां पर कह रहे हैं कि एक बहुत पुराना आवास था, बहुत पुराना, वहां पर हम लोग कहां गए थे, उसके आंगन में हम लोग गए थे टहलने के लिए। एक बंदिश भी याद है, द्रुम द्रुम लता लता, इस समारोह के दौरान वहां के अनेक चर्च और पुराने स्थान रंगस्थलियों में बदल गए थे। कह रहे हैं कि इस समारोह के दौरान जब ये समारोह हो रहा था, तो जब चूंकि गर्मियों में ये बड़ा भव्य समारोह होता है, समझ गए ना, तो कह रहे हैं कि गर्मी के दिनों में इस दौरान वहां अनेक प्रकार के जो चर्च हैं, क्योंकि फ्रांस में ना ज्यादा ईसाई लोग रहते हैं तो वहां पर चर्च ज्यादा है, तो कह रहे हैं कि वहां जितने भी सारे चर्च हैं और पुराने जो स्थान है, जो पुराने दार्शनिक स्थान है, वो सब बदल गए थे रंगस्थलियों में, यानी कि सबको बहुत ही अच्छे तरीके से सजाया गया था, समझ गए।
रोन नदी के दूसरी ओर आविन्यो का एक छोटा सा हिस्सा है। जैसे मान लिया जाए कि ये रोन नदी है तो रोन नदी के दूसरी ओर प्यारे बच्चों क्या है, आविन्यो का एक छोटा सा और हिस्सा है। समझ गए ना? रोन नदी के दूसरी ओर आविन्यो का क्या है, एक छोटा सा हिस्सा है जो लगभग स्वतंत्र है। नाम है बिलनब ला आविन्यो। समझ गए ना? नदी के उस साइड आविन्यो का एक छोटा सा हिस्सा है जिसका नाम है विलनब्य ल आविन्यो, अर्थात आविन्यो का नया गांव या शायद कहना चाहिए कि नई बस्ती। आविन्यो का नया गांव या नई बस्ती। वहां दरअसल फ्रेंच शासकों ने पोप की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए क्या बनवाया था, किला बनवाया था। विलनब्य ल आविन्यो में पोप की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए, क्योंकि पोप का राजधानी था ना, तो अपने पूरे साम्राज्य पर, अपने पूरे राज्य पर वो नजर रख सके, इसलिए वहां पर एक किला, विशाल किला बनवाया था। उसी में काथुसियन संप्रदाय का एक ईसाई मठ बनाया गया था जिसका नाम था ला शत्रुज। समझ गए? यानी कि जो किला बनाया गया था पूरे राज्य को निगरानी करने के लिए, उसी में एक मठ भी बनाया गया था प्यारे बच्चों। समझ गए ना? ईसाई मठ। समझ गए? मठ उसको कहते हैं जहां पर लोग आकर के ठहरते हैं। जैसे हम लोग हिंदू धर्म में ना उसको धर्मशाला बोलते हैं कि धर्मशाला है, लेकिन ईसाई लोग ना उसको मठ बोलते हैं। तो वहीं पर एक मठ भी है, ईसाई मठ भी है, जिसका नाम था ला शत्रुज। ठीक है, चौदहवीं सदी से फ्रेंच क्रांति तक उसका धार्मिक धार्मिक उपयोग होता रहा। चौदहवीं शताब्दी से लेकर के फ्रेंच क्रांति तक उसका धार्मिक उपयोग होता रहा। यह संप्रदाय मौन में विश्वास करता है, मौन यानी कि ज्यादातर मौन धारण करता है, और सारा स्थापत्य एक तरह से मौन का ही स्थापत्य था। स्थापत्य कहने का मतलब कि वहां पर दीवारों पर जो मूर्ति यहाँ बनाया गया था ना, यहाँ पर जब गए वो चौदहवीं शताब्दी के यहाँ पर क्या जो ईसाई मठ में गए, ईसाई मठ के जब ला शत्रुज में गए तो ला शत्रुज में देखे कि दीवालों पर ना ज्यादातर क्या है, एक जैसे बुद्ध भगवान का कैसे होता है कि बुद्ध भगवान किस तरीके से करके बैठते हैं, इस तरीके से करके बैठते हैं ना, है? बुद्ध भगवान एकदम देखते हैं ना शांति का प्रतीक है, एकदम इस तरीके से करके बैठे रहते हैं। उसी तरीके से ये लोग भी ना शांति में विश्वास करते हैं, मौन में विश्वास करते हैं, और वहां पर बहुत सारे मूर्ति इस प्रकार के स्थापित किए गए हैं। समझ गए? क्रांति होने पर इस स्थान और उसकी सभी इमारतों पर साधारण लोगों ने कब्जा कर लिया। जब फ्रांस की क्रांति हुई थी, जब फ्रांस की क्रांति हुई थी तो वहां पर बहुत सारे लोग कब्जा भी कर लिए थे ईसाई मठ पर, समझ गए, वहां पर और उसमें रहने लगे थे। इस सदी की शुरुआत में तो ला शत्रुज के जीर्णोद्धार की शुरुआत हुई और धीरे धीरे अधिकांश पुराने स्थानों और इमारतों को वापस खरीद करके उनका बहुत संवेदनशील और सुधर जीर्णोद्धार कर उन्हें यथासंभव पहले जैसा करने की कोशिश की गई।
यानी कि फ्रांस की क्रांति के बाद उसको सरकार वहां के अपने कब्जे में ले ली और अपने कब्जे में लेकर के जो भी टूट फूट गया था सबको अच्छे तरीके से सुधार करके, अरे भाई पोप एक राज्य का नाम है, जैसे कैसे बिहार एक राज्य का नाम है वैसे ही पोप एक राज्य का नाम, जैसे बिहार है तो बिहार का राजधानी पटना है ना, तो वैसे ही पोप का राजधानी कहाँ था? अविन्यो। समझ गए? तो समझिए कि पोप एक जगह है, एक राज्य का नाम है, समझ गए? और पोप कुछ है नहीं। <laughs> पोप मतलब एक बच्चे पूछे सर पोप मतलब क्या होता है? अरे पोप एक राज्य का नाम था अविन्यो का। फ्रांस में एक राज्य है जिसका नाम है पोप और उसका राजधानी था कहां? अविन्यो। इतना तो बढ़िया से समझा रहे हैं। जैसे भारत में एक राज्य है बिहार, उसका राजधानी है पटना, वैसे ही फ्रांस में एक राज्य है पोप, उसका राजधानी था कहां? अविन्यो। समझ गए? कुछ दिन तक पोप का राजधानी अविन्यो रहा था, <clears throat> समझ गए? उसे एक संरक्षित स्मारक बनाए रखकर भी उसमें एक कला केंद्र की स्थापना की गई। यानी कि ये जो काथुसियन संप्रदाय का एक ईसाई मठ था ना, फ्रांस की क्रांति में उसको लोग कब्जा कर लिया था, लेकिन फ्रांस की क्रांति के बाद सरकार उसको अच्छे तरीके से मरम्मत किया और उसको ना क्या बना दिया, दर्शनीय स्थान बना दिया, यानी कि कला केंद्र बना दिया और वहां पर लोग घूमने जाते थे। इन दिनों रंगमंच और लेखन से जुड़ा हुआ है। रंगकर्मी, रंगीतकार, अभिनेता, नाटककार आदि वहां आते हैं और पुराने ईसाई संतों के चैम्बर्स में कुछ अवधि के लिए रह करके सारा समय अपना रचनात्मक काम करने में बिताते हैं। कह रहे हैं कि ये जो ईसाई मठ है ये इतना शांत जगह है, इतना शांत जगह है कि वहां पर चू भी कोई नहीं करता है, समझ गए, एकदम शांति वातावरण है। और इसलिए अगर किसी को शांति चाहिए होता है ना तो वहां पर आता है और कुछ समय अपना बिताता है। और हम और ये अशोक वाजपेयी भी इसीलिए वहां पर गए थे कि कुछ दिन एकदम दुनियादारी से निश्चिंत होकर के एकदम शांतिपूर्ण जीवन बिता सके, समझ गए। अगर किसी को शांति चाहिए होता है ना तो वो इस ईसाई मठ में चला जाता है। बहुत सारे रंगकर्मी जाते हैं, रंगीतकार जाते हैं, अभिनेता जाते हैं, नाटककार जाते हैं। पुरानी जो संत जहां पर बैठते थे ना वहीं पर बैठ करके एकदम अपने दिमाग को क्या करते हैं, एकाग्रचित करते हैं, शांत करते हैं, समझ गए। दो दो कमरों के चैम्बर्स वहां पर बने हुए हैं, दो दो कमरों के क्या बने हुए हैं चैम्बर्स। ये देखिए ईसाई मठ जो होता है ना वो कुछ इस प्रकार से होता है। चर्च जो होता है जिसको चर्च कहते हैं ना, वो प्यारे बच्चों चर्च कुछ इस तरीके का होता है, समझ गए। उसमें फर्नीचर चौदहवीं सदी जैसा लगा हुआ है, यानी कह रहे हैं कि ये जो ईसाई मठ है उसमें क्या है जी, दो दो कमरों का चैम्बर है, दो दो कमरा एक साथ मिलकर के बना हुआ है। और उसमें जो फर्नीचर है, मतलब जो लकड़ी का जो सामान है, समझ गए ना, जैसे टेबल, कुर्सी, पलंग, ये सब है, वो सब चौदहवीं सदी का बना हुआ है, ऐसा देखने में लगता है। पर सर्वथा आधुनिक रसोई घर और नहान घर है। लेकिन वहां का जो रसोई घर है, मतलब खाना बनाने वाला जो घर है और जो नहान घर है, ये सब क्या है इसमें एकदम अत्याधुनिक है, आधुनिक है, समझ गए ना। रसोई घर।
और नहान घर एकदम आधुनिक है। एक अत्याधुनिक संगीत व्यवस्था भी है। कह रहे हैं कि वहां पर उस ईसाई मठ में क्या है, एक अत्याधुनिक संगीत व्यवस्था भी है, यानी कि अगर किसी को गाना गाना है तो आराम से जाकर के वहां पर गाना गा सकते हैं। चैम्बरों के मुख्य द्वार कब्रगाह के चारों ओर बने गलियारों में खुलते हैं, पर पीछे आंगन भी है और पिछवाड़े में एक दरवाजा भी है। कह रहे हैं कि जो चैम्बर्स है, जो दो दो रूम का चैम्बर्स बनाया गया है, वो पीछे की तरह कहाँ खुलते हैं, कब्रगाह में खुलते हैं और उसके पीछे आंगन है और एक दरवाजा भी है। सप्ताह के पांच दिनों में शाम को सबको एक स्थान पर रात का भोजन करने की सुविधा है। कह रहे हैं कि सप्ताह के पांच दिन, सप्ताह में सात दिन नहीं बल्कि सप्ताह में पांच दिन वहां पर सब लोगों को भोजन कराया जाता है और सब लोगों को एक साथ रात में बिठा करके भोजन कराने की सुविधा वहां पर क्या है, उपलब्ध है। बाकी हर दिन का नाश्ता और दोपहर का भोजन अपनी सुविधा से जहां चाहे वहां अपने ही चैम्बर्स में खुद बना करके कर सकते हैं। यानी कह रहे हैं कि पांच दिन तो भाई वहां खिला देगा, वहां पर ईसाई मठ में पांच दिन तो तुमको खाना खिला देगा, लेकिन बाकी का जो दिन है वो आप जहां चाहे वहां खा सकते हैं या फिर अपने चैम्बर्स में ही, अपने रूम में ही बैठ करके खाना बना सकते हैं। समझ गए ना। दिन में औसतन क्या पचासक सैलानी यह जगह देखने के लिए आते हैं, यानी कि दिन में लगभग पचासों ऐसे दर्शनिक क्या आदमी है जो वहां पर उस जगह को देखने के लिए आते हैं, अन्यथा बेहद शांत और नीरव स्थान है। कह रहे हैं कि यह जो स्थान है, यह जो ईसाई मठ है, ये बिल्कुल नीरव स्थान है, जो कि जिसको कि ला शत्रुज हम बोल रहे हैं। समझ गए ना, ये क्या है, बिल्कुल एकदम शांत स्थान है। आगे कह रहे हैं कि बिलनब एक छोटा सा गांव है, ध्यान से सुनिएगा। कह रहे हैं कि ये जो बिलनब है ये छोटा सा गांव है, बिलनब द आविन्यो, वही जो रोन नदी के इस तरफ जो दूसरी तरफ बसा हुआ है ना, उसके बारे में कह रहे हैं कि बिलनब एक छोटा सा गांव है जहां एक पुस्तकों पत्रिकाओं की दुकान है। बिलनब में एक किताब का दुकान है, किताब के दुकान पर से आप लोग भी जाते होंगे पुस्तक खरीदने के लिए, तो उसी तरीके का बिलनब में भी एक, एक किताब पुस्तकों और पत्रिकाओं की दुकान है। एक डिपार्टमेंटल स्टोर है, एक कब्रगाह, कई रेस्तरा और बार आदि हैं, यानी कि बहुत सारे वहां पर रेस्टोरेंट हैं, ठीक है ना, शराब पीने का जो जगह होता है, समझ गए ना, ये सब भी वहां पर है, सब कुछ वहां पर मौजूद है। आविन्यो और आसपास के अन्य शहरों कब्रों में बस व्यवस्था सुलभ है, समझ गए, यानी कि नॉर्मल व्यवस्था है, ज्यादा कोई बड़ा व्यवस्था भी नहीं है, एकदम सुलभ व्यवस्था है कि सब कुछ आसानी से बस मिल जाता है। फ्रेंच सरकार के सौजन्य से ला शत्रुज में रह करके अपना कुछ काम करने का एक न्योता मुझे पिछली गर्मियों में मिला था। फ्रेंच सरकार के सौजन्य से, यानी कि जो फ्रांस की सरकार है वो इनको, यानी कि अशोक वाजपेयी को न्योता दिया कि आइए भाई फ्रांस में ला शत्रुज में कुछ दिन रहिए और कुछ दिन रह करके वहां पर समय बिताइए। बहुत सारे वीआईपी लोग वहां पर जाते हैं, तो इनको भी बुलाया गया कि आप वहां पर आइए और कुछ समय वहां पर रह करके अपना समय बिताइए, ठीक है।
कह रहे हैं कि सरकार के तरफ से तो हमको एक महीने की अवधि दी गई थी, फ्रेंच सरकार की तरफ से, फ्रांस की सरकार की तरफ से हमको तो एक महीने का अवधि दिया गया कि आइए कम से कम एक महीना रहिए और एक महीना रह करके और अपना समय वहां पर बिताइए। तो अवधि तो एक महीने की दी गई थी, पर इतना समय निकालना बहुत कठिन था। कह रहे हैं कि हमको तो सरकार की तरफ से एक महीना मिल गया था कि चलिए भाई एक महीना आप आकर के रहिए, लेकिन एक समय हम वहां पर रहते ये हमारे लिए बड़ा मुश्किल था। बहुत ऐसे ऐसे लोग होते हैं ना कि जो थोड़ा सा वीआईपी टाइप के लोग होते हैं, उनके पास टाइम बड़ा कम होता है, तो इनके पास भी समय कम था। तो बोल रहे हैं कि एक महीना के लिए तो हमको वहां का सरकार बुलाया था कि आइए ला शत्रुज में रहिए, ईसाई मठ में रहिए, लेकिन हमारे पास समय निकालना थोड़ा सा कठिन था। सो कुछ उन्नीस दिन वहां तक रहा। कह रहे हैं कि एक महीना के लिए बुलाया गया था, लेकिन एक महीना हम नहीं रहे, बस उन्नीस दिन हम वहां पर ठहरे थे, चौबीस अक्टूबर से लेकर के दस नवंबर तक। समझ गए, चौबीस अक्टूबर से लेकर के दस नवंबर तक उन्नीस सौ चौरानवे की दोपहर तक वहां तक रहे। अपने साथ हिंदी का टाइपराइटर ले गए थे। कह रहे हैं कि जब हम जब हम वहां पर गए थे कहाँ ला शत्रुज में, तो अपने साथ ना हम हिंदी का टाइपराइटर ले गए थे। चूंकि ये कविता लिखते थे तो सोचे कि भाई वहां पर बैठे बैठे कविता लिखेंगे, कभी कहानी लिखेंगे, समझ गए। तो हिंदी का टाइपराइटर ले गए थे। और क्या ले गए थे अपने साथ, ये तीन चार पुस्तक भी ले गए थे, किताब भी ले गए थे कि मन नहीं लगेगा तो भाई किताब पढ़ लेंगे, समझ गए। तो हिंदी का टाइपराइटर ले गए थे। जैसे आप लोग भी कहीं पर घूमने के लिए जाते हैं तो कुछ अपना पसंदीदा चीज लेकर के जाते हैं ना, अरे देखा जाएगा यार ये नहीं मन लगेगा तो ये करेंगे वो करेंगे। उसी तरीके से ये भी बेचारे अपना हिंदी का टाइपराइटर ले गए और तीन चार पुस्तक ले गए और कुछ संगीत के टेप्स भर करके ले गए थे। पहले टेप आता था जी, गाना गाना जैसे कैसेट जिसको बोलते हैं ना, घुमाने वाला कैसेट वगैरह होता था, तो उस तरीके का कुछ टेप आता था। तो गाना सुनने के लिए कुछ ये टेप भी ले गए कि मन नहीं लगेगा तो थोड़ा गाना भी सुन लेंगे, समझ गए। तो गाना सुनने वाला कुछ टेप्स भी ले गए थे। सिर्फ अपने में रहने और लिखने के अलावा प्रायः कुछ और करने की कोई व्यवस्था न होने का जीवन में यह पहला ही अवसर था। कह रहे हैं कि ये पहला हमारे जीवन का अवसर था कि वहां पर सिर्फ शांति से जाना है, अपने आप में खोए रहना है, बस लिखना है, पढ़ना है, यही करना है, बाकी दुनियादारी से कोई मतलब नहीं, समझ गए ना। इतने निपट एकांत में रहने का भी कोई अनुभव नहीं था। कह रहे हैं कि इतना एकांत जगह हम आज तक कभी नहीं रहे थे, इतना एकांत जगह में हम आज तक कभी नहीं रहे थे जितना एकांत जगह कहां था, वो ला शत्रुज था, समझ गए ना। उतना एकांत जगह और कहीं नहीं था। अब देखिएगा इनका एक प्रमुख लाइन है प्यारे बच्चों, इस लाइन को ना आप लोग याद रख लीजिएगा कि कुल 19 दिनों में, कितने दिनों में, 19 दिनों में 35 कविताएं और 27 गद्य की रचना की। समझिए, मात्र 19 दिनों में प्यारे बच्चों, कितना दिन, मात्र 19 दिन में 35 कविता लिख दी और 27 गद्य की रचना कर दी। सोचिए कितना एकांत जगह होगा कि और कितना इनको मतलब कि कोई डिस्टर्ब नहीं किया होगा तब ना 19 दिन में 35 कविता लिख दिए।
और 27 गद्य। अगर आपको ऐसा एकांत जगह पर छोड़ दिया जाए तो आप, हमको लगता है एक महीना में एक कविता नहीं लिख पाइएगा। क्या लिखें सर, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, सिर्फ यही बोलिएगा ना। लेकिन ये अपने मन से कितना कविता लिख दिए, 35 कविता और 27 गद्य की रचना कर दिए। समझ रहे हैं बात को? ये प्यारे बच्चों इतना कविता लिखे, समझ गए ना। आगे कह रहे हैं कि आविन्यो फ्रांस का एक प्रमुख कला केंद्र रहा है। आविन्यो जो है वो फ्रांस का एक प्रमुख कला केंद्र रहा है। पिकासो की विख्यात कृति का शीर्षक ल मादामोजेल द आविन्यो। ये प्यारे बच्चों परीक्षा में पूछता है कि ला मादामोजेल द आविन्यो किनके द्वारा लिखा गया है, तो ये लिखा गया है पिकासो के द्वारा। किनके द्वारा? पिकासो के द्वारा लिखा गया है। ये बात आप लोग याद रखिएगा, ला मादामोजेल द आविन्यो। कह रहे हैं कि कभी अति यथार्थवादी कवित्री आंद्रे बेता, रेने शॉ और एनुआर और एलुआर ने मिलकर के लगभग 30 संयुक्त कविताएं अविन्यो में साथ रह करके लिखी थी। ला शत्रुज के निदेशक ने जब इस पुस्तक की सामग्री देखी थी तो इन्हें इतनी अल्पावधि में कितने इतने काम पर अचरज हुआ था। यानी कह रहे हैं कि ला शत्रुज के जो डायरेक्टर थे, जो निदेशक थे, जहां पर ये रहे थे ना, कोई ना कोई तो उसका देखभाल करने वाला डायरेक्टर होगा ना। तो जब ला शत्रुज के जो निर्देशक थे, जो डायरेक्टर थे, जब ये देखे कि अरे इतना कम दिन में, मतलब 19 दिन के अंदर में 35 कविता और 27 गद्य की रचना कर दिए, तो वो एकदम अचरज में पड़ गए। समझ गए ना, वो एकदम अचरज हुए। और अचरज मुझे भी कम नहीं है। वो सुंदर निबिड़ सधन सुनसान दिन और रातें थी, भय पवित्रता और आसक्ति से मुक्त थी। कह रहे हैं कि अचरज तो हमें भी हो रहा है, अचरज तो हमें भी हो रहा है कि भाई इतना कम समय में हम इतना कैसे लिख दिए। लेकिन लिखने का कारण था कि वहां पर न डर था, न भय था, न, न कोई मतलब माहौल था, कोई हल्ला गुल्ला था, एकदम सुनसान जगह था, एकदम सब कुछ से मुक्त था। तो आराम से वहां पर कविता लिखते गए और 19 दिन में 35 कविता और 27 गद्य की रचना कर दी। ठीक है, यह पुस्तक उन सबके स्मृति का दस्तावेज है। अभिन्यों को उसी के उसी के एक मठ में रह करके लिखी गई। कवि प्रणति भी हर जगह पाते बहुत सा गवाते हैं। ला शत्रुज में जो पाया उनके लिए गहरी कृतज्ञता मन में है और जो गवाया उनकी गहरी पीड़ा भी है। कह रहे हैं कि ला शत्रुज में हम जो गए, ला शत्रुज में हम जो गए और वहां पर जो पाए, वहां पर जाकर के हमें जो अचीवमेंट हुआ, जो पाए, उसकी बहुत ज्यादा खुशी भी है। और जो वहां पर हम नहीं पाए, जो गवाए, जो चीज हमसे छूट गया, उसकी बहुत ज्यादा दुख भी है। और वहीं पर रख करके प्यारे बच्चों एक कविता लिखे थे कि किसी देवता या काल की नहीं पता नहीं किसी प्रतीक्षा करते किसकी, कह रहे हैं कि किसी देवता या काल की नहीं पता नहीं किसकी प्रतीक्षा करते हैं पत्थर। जब वो क्या कर, देखिए वो जब वहां गए थे ना, वो क्या करते थे ये अब अशोक वाजपेयी कि नदी के किनारे जाकर के बैठ जाते थे, समझ गए, नदी के किनारे जाकर के बैठ जाते थे और पानी का जो धारा बहता है ना, उस धारा को एकदम एकाएक एक टकी लगा करके देखते थे, पत्थरों को एकदम टकटकी लगा करके देखते थे और पत्थरों को देखते देखते ही कविता लिखे थे कि किसी देवता या काल की नहीं, मतलब न किसी देवता का प्रतीक्षा करता है, न समय का प्रतीक्षा करता है, तो पता नहीं किसकी प्रतीक्षा करते हैं ये पत्थर, पता नहीं ये पत्थर किसकी प्रतीक्षा करते हैं। धीरज से रेसा रेसा झिरते हुए, सीरा सीरा छिलते हुए प्रतीक्षारत रहते हैं पत्थर। मेह गिरता है, सूखी पत्तियां, धूप गिरती है, गिरती है आवाजें, भाई भाई करता रात का बियाबान और अंधेरा। अपने अभेद हृदय में कोई प्राचीन धुन दोहराते हुए प्रतीक्षा में बैठे रहते हैं पत्थर। हरे सपने, भूरी पहेलियां, पीला पड़ता समय, छिजती भाषा, आदिम अंधेरा सब घेरता है पत्थरों को। पर अपलक बाट अगोरते एक बेहदी चौगान में खड़े रहते हैं पत्थर। बिना माथा झुकाए प्रार्थना करते हैं पत्थर, बिना पसीजे कामना करते हैं पत्थर, बिना शब्द कविता लिखते हैं पत्थर, पता नहीं किसकी प्रतीक्षा करते हैं पत्थर। और इस कविता का नाम है प्यारे बच्चों, प्रतीक्षा करते हैं पत्थर। तो आपसे परीक्षा में पूछा जाता है कि प्रतीक्षा करते हैं पत्थर ये किनके द्वारा लिखा गया है, समझ गए ना? प्रतीक्षा करते हैं पत्थर ये किनके द्वारा लिखा गया है, तो आपको बताना है अशोक वाजपेयी के द्वारा। ठीक है, अशोक वाजपेयी के द्वारा। और उसके बाद कहते हैं कि नदी किनारे भी नदी है, नदी के किनारे भी नदी है। कह रहे हैं यहाँ पास में ही रोन नदी है, यहाँ पास में ही रोण नदी है। इस तरफ बिलनव्य और दूसरी ओर क्या है, आविन्यो है। एक तरफ बिलनव्य है और दूसरी तरफ आविन्यो है। और अभी पिछले वर्ष हम बहुत देर तक उसके तट पर बैठे थे। अगर जल प्रवाह को एक टक देखते रहो पर तट पर बैठो तो कई बार लगता है कि जल क्या है, स्थिर है। समझ गए ना? <clears throat> कई बार लगता है कि जल स्थिर है और क्या जो तट है, जो किनारा है, वही बह रहा है। कह रहे हैं कि कई बार जब हम नदी के किनारे पर बैठते थे तो ऐसा लगता था कि जल तो स्थिर है, नदी का किनारा ही बह रहा है। समझ गए ना? ध्यान रखिएगा, नदी तट पर बैठना भी नदी के साथ बहना है। कई बार नदी स्थिर होती है, हम तट पर बैठे रहते हैं, नदी के पास होना नदी होना है। विनोद कुमार शुक्ल अपनी एक कविता में क्या नदी चेहरा लोगों से मिलने जाने की बात करते हैं। ठीक है, शायद सिर्फ नदी किनारे रहने वाले ही नदी चेहरा नहीं हो जाते। हम जो कभी कभार और थोड़ी देर के लिए नदी किनारे जा बैठ पाते हैं, हम भी कुछ देर के लिए ही सही नदी चेहरा हो जाते हैं। यानी कि नदी के किनारे बैठे बैठे ये सोचते हैं कि भाई नदी के किनारे बैठने का जो अवसर होता है ना, एकदम अपने आप को नदी में हम मिला लेते हैं और जब देखते हैं कि पानी बह रहा है तो ऐसा लगता है कि पानी नहीं बल्कि नदी ही क्या हो रहा है, बह रहा है। समझ गए? नदी किसी को अनदेखा नहीं करती, वह सबको भिंगोती है। कह रहे हैं कि नदी में एक गुण है कि वो किसी को अनदेखा नहीं करता है, नदी घूस नहीं लेता है। समझ गए ना कि घूस ले लिए तो चलो भाई तुम पार हो जाओ, तुमको नहीं भींगाएंगे। नदी सबको बराबर नजरिए से देखता है, सबको बराबर दृष्टि से देखता है, चाहे कितना बड़ा भी आदमी क्यों न रहे, कितना छोटा भी आदमी कोई क्यों न रहे, सबको वो बराबर नजरिए से देखता है और सबको वो क्या करता है, भिंगोता है, अपने साथ करती है। थोड़ी ही देर के लिए भी गए नदी की बिरादरी में शामिल हो जाते हैं।
नदी के समान ही कविता सदियों से हमारे साथ रही है, उनमें न जाने कहां कहां से जल आकर के मिलते हैं और विलीन होते रहते हैं। कह रहे हैं कि नदी, नदियों में पता नहीं कहां कहां से जल आते हैं और विलीन होते रहते हैं, वह सागर में समाप्ति होती रहती है, हर दिन ही पर उसमें जल का टोटा नहीं पड़ता। कविता में भी न जाने कहां से कैसी कैसी बिंब मालाएं, शब्द भंगिमाएं, जीवन छवियां और प्रतीतियां आकर के मिलती है और क्या सदाकार होती रहती है। जैसे नदी जल रिक्त नहीं होती वैसे ही कविता शब्द रिक्त नहीं होती। कह रहे हैं कि जैसा नदी है ना वैसा ही कविता है, नदी कभी खाली नहीं हो सकता है, उसी प्रकार से कविता भी कभी खाली नहीं हो सकता है। समझ गए ना। आगे कह रहे हैं कि नहीं कविता के पास हम, हम तटस्थ रह पाते हैं, अगर हम खुलेपन से गए हैं तो हम उसकी अभिभूत से बच नहीं सकते। नदी और कविता में हम बरबस ही शामिल हो जाते हैं। जैसे हमारे चेहरे पर नदी की आभा आती है वैसे ही हमारे चेहरे पर कविता की चमक, निरंतरता, नदी की कविता दोनों में हमारी क्या नश्वरता का अनंत से अभिषेक करती है। एक कविता पंक्ति है, कैसी तुम नदी हो, उत्तर तो हो, अ, उत्तर हो सकता है जैसी तुम कविता हो। कह रहे हैं कि हमारे मन में कभी-कभी एक प्रश्न आता है कि कैसी तुम नदी हो, तो उसका जवाब भी हमारे मन में आता है कि जैसी तुम कविता हो। समझ गए ना, यानी कि कविता और नदी का तुलना यहां पर किए हैं कि कविता और नदी दोनों एक समान ही है, जो कि सदा बहते रहता है। समझ गए। तो मुख्य रूप से इस चैप्टर में प्यारे बच्चों आविन्यों का चर्चा किया गया है कि आविन्यों में वो गए, उन्नीस दिन तक रहे और उन्नीस दिन तक रह करके और सत्ताईस क्या उन्नीस दिन तक रह करके कितने कविता की रचना किए थे, कितने कविता की रचना किए थे? उन्नीस दिन में पैंतीस कविता और सत्ताईस गद्य की रचना किए थे। पैंतीस कविता और सत्ताईस गद्य की रचना किए थे। समझ गए ना, पैंतीस कविता और सत्ताईस गद्य की रचना किए थे और ये उनकी बहुत बड़ी क्या थी, उपलब्धि थी। समझ में आया? पैंतीस कविता और सत्ताईस गद्य की रचना किए थे। ये प्यारे बच्चों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग याद रखिए। तो यही आपका चैप्टर था प्यारे बच्चों जिसका नाम है आविन्यो। समझ गए। तो ये छोटा सा चैप्टर है जी और बहुत जल्द खत्म भी हो गया, और खत्म होता भी क्यों ना भाई, एक छोटा सा चैप्टर है और पढ़ने में अगर दिलचस्पी हो तो खत्म हो ही जाता है। और इसका क्वेश्चन आंसर प्यारे बच्चों हम अगली क्लास में करवा देंगे, ठीक है ना। चौदह प्रश्न दिया गया है और चौदह प्रश्न का जवाब और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सब अगली क्लास में हो जाएगा। और इसके बाद वाला जो चैप्टर है ना, यह एक कहानी है जिसका नाम है मछली। अरे बच्चों एक बड़ा जबरदस्त कहानी है, समझ गए ना। मछली जो कहानी है बहुत जबरदस्त कहानी है। अब तो गद्य खंड में बस तीन चैप्टर बचा है ना, ये नौवां नंबर चैप्टर कंप्लीट होने जा रहा है, तो बस तीन चैप्टर और बचा है, दस ग्यारह बारह, उसके बाद गद्य खंड तो पूरा कंप्लीट ही हो जाएगा। उधर छह सात चैप्टर हम आपको काव्य खंड में भी पढ़ा चुके हैं। तो हिंदी अब हमें लगता है ना कि बहुत जल्द खत्म होने वाला है, ठीक है। चलिए।
बिल्कुल प्यारे बच्चों, बहुत जल्द अब खत्म हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो चलिए आज ना आप लोगों का ये अभिनय चैप्टर हम पूरा पढ़ा दिए, उम्मीद करते हैं कि एकदम अच्छे तरीके से आप लोग समझ भी गए होंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। और इसी तरीके से प्यारे बच्चों आप लोग आगे भी एकदम पढ़ाई करते रहे, तटस्थ रहे पढ़ाई के प्रति, क्योंकि अब एग्जाम काफ़ी नज़दीक आ चुका है, ठीक है। तो अगली क्लास में हम आपको करवा देंगे इसका पूरा ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो आज का क्लास यहीं पे समाप्त करेंगे। बाकी जाते जाते प्यारे बच्चों, अगर आप लोग, अच्छा इसका बहुत सारे बच्चे बोलते हैं ना कि सर पैनल पीडीएफ भेज दीजिएगा हिंदी का, अगर कहेंगे तो हम पैनल पीडीएफ भेज देंगे, लेकिन है तो किताब वाला ही ना, लेकिन फिर भी हम भेज देंगे, आप लोग को अगर इच्छा है भाई तो हम भेज देंगे, ठीक है। चलिए तो अब प्यारे बच्चों इस क्लास को ना हम यहीं पे करते हैं समाप्त और मिलते हैं हम आपसे अगली क्लास में। लेकिन जाते जाते आप लोग प्यारे बच्चों कमेंट करना मत भूलिएगा, ठीक है ना। कमेंट जरूर करके बताइएगा कि आप लोगों को ये क्लास कैसा लगा, जरूर कमेंट करिएगा, ठीक है। और अगर जो बच्चे अभी तक क्लास को लाइक वगैरह नहीं किए हैं तो जरूर लाइक कर दीजिएगा। और बाकी फिर हम मिलते हैं नौ बजे वाला क्लास में, नौ बजे वाला क्लास में मिलते हैं प्यारे बच्चों, और नौ बजे से आपको जबरदस्त तरीके से फिर से हम ज्योग्राफी पढ़ाना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। मिलते हैं नौ बजे वाला क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।